Hello guys, welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys आज की वीडियो में आप बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस सीखने वाले हैं जिससे कि आप अपने इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हैं। वेल गाइज, अगर आप भी अपने इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। गाइज चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे गाइज ये लड़की बोल रही कि अगर हम पकड़े गए तो हम मुश्किल में पड़ सकते हैं। If we get caught we could be in trouble. If we get caught we could be in trouble. अगर हम पकड़े गए तो हम मुश्किल में पड़ सकते हैं। गाइज ये लोग चोरी करने वाले हैं तो ये बोल रहे हैं कि if we get caught we could be in trouble. अगर हम पकड़े गए तो हम मुश्किल में पड़ सकते हैं। ये बोलते हैं मुझे पूरा यकीन है कि हम पकड़े नहीं जाएंगे। I am damn sure we won't get caught. I am damn sure we won't get caught. मुझे पूरा यकीन है कि हम पकड़े नहीं जाएंगे। मैं तुम लोग के साथ चोरी नहीं करने जा रही। I am not going to rob with you guys. I am not going to rob with you guys. मैं तुम लोग के साथ चोरी नहीं करने जा रही। I am not going to rob with you guys. अगर हम इसे चुरा लेते हैं तो हमें इसे फिर से कभी नहीं करना पड़ेगा। If we steal it then we never have to do it again. If we steal it then we never have to do it again. अगर हम इसे चुरा लेते हैं तो हमें इसे फिर से कभी नहीं करना पड़ेगा। तो गाइस कहने का ये मतलब है कि अगर हम ये चोरी कर लेते हैं तो हमें फिर से चोरी करने की ज़रूरत नहीं है, हमें नहीं करना पड़ेगा। If we steal it then we never have to do it again. तुम अच्छे पैसे कमा लेते हो तो फिर चोरी करने की क्या ज़रूरत है। If you make money then what is the need to steal. If you make money then what is the need to steal. तुम अच्छे पैसे कमा लेते हो तो फिर चोरी करने की क्या ज़रूरत है। If you make money then what is the need to steal. मेरे डैड के जाने के बाद मेरी माँ ने पीना शुरू कर दिया। When my dad left my mom started drinking. When my dad left my mom started drinking. मेरे डैड के जाने के बाद मेरी माँ ने पीना शुरू कर दिया और मुझसे कहा कि मेरे डैड के छोड़ के जाने का कारण मैं थी। And she told me that my dad's leaving was all my fault. And she told me that my dad's leaving was all my fault. और मुझसे कहा कि मेरे डैड के छोड़ के जाने के कारण मैं थी। आगे देखते हैं गाइज, मैं उनकी याद में बहुत रोया करती थी। I missed him a lot so I would cry. I missed him a lot so I would cry. मैं उनकी याद में बहुत रोया करती थी। गाइज ये बोल रही कि मैं उनको याद करती थी और मैं बहुत रोया करती थी। I missed him a lot so I would cry या आई यूज टू क्राई, दोनों का मतलब एक ही है गाइज। आगे देखते हैं, वह मुझसे बहुत तंग आ गई थी। She got so fed up with me. She got so fed up with me. वह मुझसे बहुत तंग आ गई थी। गाइज फेड अप का मतलब है तंग आ जाना। She got so fed up with me. वह मुझसे बहुत तंग आ गई थी। ये पैसे मिल जाए तो मैं तुम लोग के साथ चलूंगी। If if we get this money I am going away with you guys. If we get this money I am going away with you guys. ये पैसे मिल गए तो मैं तुम लोगों के साथ चलूँगी। यह बहुत आसान होने वाला है। It's gonna be a piece of cake. It's gonna be a piece of cake. यह बहुत आसान होने वाला है। तो गाइज यहाँ पे ये चोरी के बारे में बता रहे हैं कि ये चोरी बहुत आसान होने वाला है। It's gonna be a piece of cake. यह बहुत ही ज़्यादा आसान होने वाला है। Guys a piece of cake यह एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा आसान, यानी कि बाएं हाथ का खेल। It's gonna be a piece of cake, यह बहुत आसान होने वाला है। इस घर में जो आदमी रहता है वह पाँच दिन से घर से बाहर ही नहीं निकला है। The man who lives in this house hasn't left his house for five days. The man who lives in this house hasn't left his house for five days. इस घर में जो आदमी रहता है वह पाँच दिन से घर से बाहर नहीं निकला है। शायद उसे घर में रहने की आदत है। Perhaps he is used to staying at home. Perhaps he is used to staying at home. शायद उसे घर में रहने की आदत है। Perhaps he is used to staying at home. उसने अपनी आंखें एक जंग में खो दी थी। He had lost his sight in a battle. He had lost his sight in a battle. उसने अपनी आंखें एक जंग में खो दी थी। एक अंधे आदमी को लूटना एक तरह का पाप है, है ना? That's kind of a sin to rob a blind guy, isn't it? That's kind of a sin to rob a blind guy, isn't it? एक अंधे आदमी को लूटना एक तरह का पाप है, है ना? तो गाइज ये बोल रहा है कि एक अंधे आदमी को लूटना एक पाप है। That's kind of a sin to rob a blind guy, isn't it? ये बोलते हैं अंधा है, इसका मतलब यह नहीं कि वह एक संत है, यानी कि साधु है। Just because he is blind doesn't mean he is a sant. Just because he is blind doesn't mean he is a sant. अंधा है इसका मतलब यह नहीं कि वह एक संत है। यहाँ पे गाइस ये बोल रहे हैं कि एक अंधे आदमी को लूटना एक तरह का पाप है, है ना? That's kind of a sin to rob a blind guy, isn't it? Just because of his blind doesn't mean he is a sant. अंधा है इसका मतलब यह नहीं कि वह एक संत है। मैं जानता हूँ अंदर क्या है और मैं उसे लिए बिना नहीं जाऊंगा। I know what is in there and I ain't living without it. I know what is in there and I ain't living without it. मैं जानता हूँ अंदर क्या है और मैं उसे लिए बिना नहीं जाऊंगा। गाइज यहाँ पे एंड का मतलब है कि I am not, I am not living without it. मैं उसे लिए बिना नहीं जाऊंगा। समझ गया तू? You got me, you got me. समझ गया तू? You got me. तो जैसा मैं कहता हूँ वैसा कर, ठीक है? So you do as I say, all right. So you do as I say, all right. तो जैसा मैं कहता हूँ वैसा कर। You do as I say, all right. एक कदम भी आगे बढ़ाने की हिम्मत मत करना। Don't you dare take one single step forward. Don't you dare take one single step forward. एक कदम भी आगे बढ़ाने की हिम्मत मत करना। तुम क्या करने वाले हो? What are you gonna do now. What are you gonna do now. तुम क्या करने वाले हो? What are you gonna do now. मुझे तुम्हें मारने मत दो कमीने। Don't make me kill you bastard. Don't make me kill you bastard. मुझे तुम्हें मारने मत दो कमीने। Don't make me kill you बास्टर्ड, पैसे लेने के बाद मैं तुम्हें मुक्त कर दूंगा। I will set you free after taking the money. I will set you free after taking the money. पैसे लेने के बाद मैं तुम्हें मुक्त कर दूंगा। गाइज यहाँ पे ये बोल रहा है कि तुम क्या करने वाले हो, what are you gonna do now. मुझे तुम्हें मारने मत दो कमीने। Don't make me kill you bastard. Don't make me kill you bastard. मुझे तुम्हें मारने मत दो कमीने। पैसे लेने के बाद मैं तुम्हें मुक्त कर दूंगा। I will set you free after taking the money. I will set you free after taking the money. पैसे लेने के बाद मैं तुम्हें मुक्त कर दूंगा। जो किया वो तुमको नहीं करना चाहिए था। You shouldn't have done what you did. You shouldn't have done what you did. जो किया वो तुमको नहीं करना चाहिए था। बाकी की उम्र जेल में सड़ना। You are going to rot in prison for the rest of your life. You are going to rot in prison for the rest of your life. बाकी की उम्र जेल में सड़ना। तो गाइज यहाँ पे ये लड़की बोल रही कि जो किया वो तुमको नहीं करना चाहिए था। गाइज ये लड़का इसके साथ कुछ गलत कर देता है तो यही बोल रहे कि you shouldn't have done what you did. जो किया वो तुमको नहीं करना चाहिए था। बाकी की उम्र जेल में सड़ना। You are going to rot in prison for the rest of your life. यानी कि मैं पुलिस को बुलाने जा रही हूँ, अब तुमको जेल में सड़ना है बाकी की उम्र। You are going to rot in prison for the rest of your life. ये बोलते गाइज रॉकी अब हम पुलिस को नहीं बुला सकते। Rocky we can't involve the cops now. Rocky we can't involve the cops now. अब हम पुलिस को नहीं बुला सकते, यानी कि हम पुलिस को इस मैटर में इन्वॉल्व नहीं कर सकते। Rocky we can't involve the cops right now. अगर पुलिस यहाँ आई तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे। If the cops come here we might get into hot water. If the cops come here we might get into hot water. अगर पुलिस यहाँ आई तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे। गाइज हॉट वाटर यह एक इडियम है, इसका मतलब होता है trouble. If the cops come here we might get into hot water. अगर पुलिस यहाँ आई तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे, हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना होगा। We have to get out of here as soon as possible. We have to get out of here as soon as possible. हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना होगा। तो गाइज यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि अगर पुलिस यहाँ आई तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे। If the cops come here we might get into hot water. If the cops come here we might get into hot water. हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना होगा। We have to get out of here as soon as possible. We have to get out of here as soon as possible. हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना होगा। हम इस दरवाजे को बिना चाबी के नहीं खोल सकते। We can't open this door unless we have the key. We can't open this door unless we have the key. हम इस दरवाजे को बिना चाबी के नहीं खोल सकते। We can't open this door unless we have the key. Guys कहने का मतलब ये है कि हम इस दरवाजे को खोल नहीं सकते सिवाय चाबी के। We can't open this door unless we have the key. हम इस दरवाजे को बिना चाबी के नहीं खोल सकते। गाइस इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं डेली आपके लिए इसी तरीके की वीडियो बनाता हूं ताकि आप इंग्लिश को इंप्रूव कर सकें। वेल गाइज मैं आपसे अगली वीडियो मिलता हूं। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.